C.I.E.T. N.C.E.R.D. द्वारप्रस्तुत है कक्षच्चे की हिंदी की पाठे पुस्तक बाल राम कथा आए सुनते हैं बारा पाठों की इस पुस्तक का दूसरा पाठ जंगल और जनकपुर प्रिश्ट साथ राजमहल से निकल कर महर्शी विश्वामित्र सर्यो नदी की ओर बढ़े दोनों राजकुमार साथ थे उन्हें नदी पार करनी थी आश्रम पहुँचने के लिए विश्वामित्र ने अयोध्या के निगट नदी पार नहीं की दूर तक सरियों के किनारे किनारे चलते रहे दक्षनी तट पर उसी तट पर जिस पर अयोध्यन अगरी थी वे चलते रहे नदी के घुमाव के साथ साथ राजमहल पीछे चूट गया उसकी आखिरी बस्ती भी निकल गई चलते चलते एक तीखा मोडाया तो सब कुछ द्रिष्टी से ओजल हो गया राम और लक्षमर ने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा उनकी नजर सामने थी महर्शी विश्वामित्र के सधे कदमों की ओर सूरज की चमक धीमी पढ़ने लगी शाम होने को आई राज कुमारों के चेरे पर ठकान का कोई चिन नहीं था उच्साह था वे दिन भर पैदल चले थे और चलने को तयार थे महर्शी अचानक रुके उन्होंने आसमान पर द्रिष्टी डाली चड़ियों के जुंड अपने बसेरे की ओर लौट रहे थे आसमान मटमेला लाल हो गया था चरवाहे लौट रहे थे गायों के पैर से उठती धूल में आधे छिपे हुए हम आज रात नदी तट पर ही विश्राम करेंगे महर्शी ने पीछे मुड़ते हुए कहा दोनों राजकुमारों के चेरे के भाव देखते हुए विश्वा मित्र हलका समुश्खुराए राम के निकट आते हुए उन्होंने कहा मैं तुम दोनों को कुछ विद्ध्याई सिखाना चाहता हूँ इन्हे सीखने के बाद कोई तुम पर प्रहार नहीं कर सकेगा उस समय भी नहीं जब तुम नीद में रहो राम और लक्षमन नदी में मुँँ हाद धोकर लोटे महर्शी के निकट आकर बैठे विश्वा मित्र ने दोनों भाईयों को बला अतिबला नाम की विद्याएं सिखाई रात में वी लोग वहीं सोए तिनकों और पत्तों का पिस्तर बना कर नदी आने तक महर्शी उनसे बातें करते रहे प्रिष्ट आठ इस प्रिष्ट में एक चित्र दिया गया है जिसमें एक बहुत बड़ा दीर्ग काय राक्षस है और राम उसकी ओड तीर चला रहे है प्रिष्ट नौ सुभा हुई यात्रा फिर शुरू हुई मार्ग वही था सरियो नदी के किनारे किनारे चलते चलते वे एक ऐसी जगह पहुँचे जहां दो नदियां आपस में मिलती थी उस संगम की दूसरी नदी गंगा थी महर्शी अब भी आगे चल रहे थे लेकिन एक अंतर आ गया था राम लक्षमन अब दूरी बना कर नहीं चलते थे महर्शी के साथ ठीक पीछे थे ताकि उनकी बातें ध्यान से सुन सकें रास्ते में पढ़ने वाले आश्रमों के बारे में वहां के लोगों के बारे में व्रिक्षों वनस्पतियों के संबंद में स्थानिय इतियास उसमें शामिल होता था आगे की यात्रा कठिन थी जंगलों से होकर उससे पहले उन्हें नदी पार करनी थी रात में ऐसा करना महर्शी विश्वामित्र को उचित नहीं लगा तीनों लोग वहीं रुक गए संगम पर बने एक आश्रम में अगली सुभा उन्होंने नाव से गंगा पार की नदी पार जंगल था गना, दुरगम, सूरज की किर्णे धर्ती तक नहीं पहुँचती थी इतना गना वहे डरावन भी था हर ओर से जींगरूं की आवाज जानवरों की दहार, करकश ध्वनिया राम और लक्षमन को आश्वस्त करते हुए महर्शी ने कह ये जानवर और वनस्पतियां जंगल की शोभा है इनसे कोई डर नहीं असली खत्रा राक्षसी ताड़का से है वहे यहीं रहती है तुम्हें वहे खत्रा हमीशा के लिए मिटा देना है ताड़का के डर से कोई उसवन में नहीं आता था जो भी आता ताड़का उसे मार डालती अचानक आक्रमन कर देती उसका इतना डर था कि उस सुन्दरवन का नाम ताड़कावन पड़ गया था राम ने महर्शी की आज्या मान ली धनुश पर प्रतिंचा चढ़ाई और उसे एक बार खीच कर छोड़ा इतना ताड़का को क्रोधित करने के लिए बहुत था टंकार सुनते ही क्रोध में बिलबिलाई ताड़का गरश्ती हुई राम की ओर दोड़ी दो बालकों को देखकर उसका क्रोध और भड़क उठा जंगल में जैसे तुवान आ गया विशालकाय पेड कांप उठे पत्ते तूटकर इधर उधर उड़ने लगे दूल का घना बादल छावया उसमें कुछ दिखाई नहीं पड़ता था फिर ताड़का ने पत्थर बरसाने चुरू कर दिये राम ने उस पर बान चलाए लक्षमर ने भी निशाना साधा ताड़का बानों से घिर गई राम का एक बान उसकी हिर्दय में लगा वह घिर पड़ी फिर उठ नहीं पाई विश्वा मित्र बहुत प्रसंद हुए उन्होंने राम को गले लगा लिया उन्होंने दोनों राजकुमानों को सौ तरह के नए अस्त्र शस्त्र दिये उनका प्रयोग करने की विधी बताई उनको समझाया प्रिष्ट दस महर्शी का अश्रम वहां से अधिक दूर नहीं था लेकिन तब तक रात हो चली थी विश्वामित्र ने वह दूरी अगले दिन तै करने का निर्णे लिया ताडका मर चुकी थी उसका भै नहीं था तीनों ने रात वहीं बिताई ताडका वन में जो अब पूरी तरह भै मुक्त था सुभा जंकल बदला हुआ था अब वह ताडका वन नहीं था क्योंकि ताडका नहीं थी भयानक आवाजें गायब हो चुकी थी पत्तों से गुजरती हवा थी उसकी सर सराहट का संगीत था चिडियों की चहचहाट थी शांती थी तस्वीर बदल गई थी सिध्ध आश्रम का अंतिम पड़ाव था महर्शी का आश्रम रास्ता छोटा भी था मनुहारी भी प्राकर्तिक सौंदरे का आनंद लेते तीनों लोग जल्दी ही आश्रम पहुँच गए आश्रम वासियों ने उनकी अगवाने की अभिननदन किया उनकी प्रसन्यता दुगनी हो गई थी महर्शी विश्वामित्र के आश्रम लोटने की खुशी राम लक्षमन के आगमन का सुक विश्वामित्र यगे की तयारियों में लग गए अनुष्ठान प्रारंब हुआ आश्रम की रक्षा की जिम्मेदारी राम लक्षमन को सौप कर महर्शी आश्रम थे अनुष्ठान अपने अंतिम चरण में था पूरा होने वाला था कुछ ही दिनों में पांच दिन तक सब ठीक ठाक चलता रहा, शांती से निर्विग्न लगता था कि राजकुमारों की उपस्तिती ने ही राक्षसों को भगा दिया है राम और लक्षमन ने यग्यपूरा होने तक ना सोने का निर्णे किया वे लगतार जाकते रहे चौकस रहे कमर में तलवार, पीट पर तुनेर हाथ में धनुष, प्रतंचय चड़ी हुई हर स्थिती के लिए तैयार दल बल के साथ आश्रम पर धावा बोल दिया मारीच क्रोधित था यग्यखे अलावा भी इस बात से कि राम लक्षमन ने उसकी मा को मारा था ताड़का को राम ने राक्षसों का हमला होते ही कारवाई की धनुष उठाया और मारीच को निशाना बनाया मारीच बान लगते ही मूर्चित हो गया बान के वेक से बहुत दूर जाकर गिरा समुदर के किनारे वेह मरा नहीं जब होश आया तो उठकर दक्षिन दिशा की ओर भाग गया राम का दूसरा बान सुबाहु को लगा उसके प्राण मही निकल गए सुबाहु के मरने पर राक्षस सेना में भगदन मच गई वे चीखते चिल्लाते भागे कुछ लक्षमन के बानू का शिकार हुए अन्य जान बचा कर भाग खड़े हुए महर्शी विश्वा मित्र का अनुस्ठान संपन्न हुआ प्रिष्ट ग्या रहा राम ने महर्शी को प्रणाम करते हुए पूचा अब हमारे लिए क्या ग्या है मुनिवर महर्शी ने राम को गले लगाया कहा हम लोग यहां से मिथिला जाएंगे महराज जनक के यहां विदेह राज के दरबार में मैं चाहता हूं कि तुम दोनों मेरे साथ चलो उनकी आयोजन में हिस्सा लेने महराज के पास एक अद्भुत शिर्धनूश है तुम भी उसे देखो राम और लक्षमन अगली यात्रा को लेकर उत्साहित थे नए स्थान देखने और जानने का अफसर सून नदी पार कर विश्वामित्र मिथला की सीमा के पास पहुँचे अपनी शिश्यों और राज कुमारों के साथ वे गौतम रिशी के आश्रम से होते हुए नगर में पहुँचे राजजनक ने महल से बाहर आकर विश्वामित्र का स्वागत किया तब ही उनकी द्रिष्टी राज कुमारों पर पड़े विदेह राज चक्कित रह गए वे स्वैम को रोक नहीं पाए महरशी से पूछा ये सुन्दर राज कुमार कौन है मैं इनकी आकर्षन से खिशता जा रहा हूँ ये राम और लक्षमन है महराज दशरत की पूत्र मैं इन्हें अपने साथ लाया हूँ आपका अदपुत दनुष दिखाने विदेह राज ने महरशी उनकी शिश्यों और राज कुमार के ठहरने की विवस्था की एक सुन्दर उद्ध्यान में अगले दिन सभी आमंत्रित लोग, रिशे मुनी और राज कुमार यग्यशाला में उपस्तित हुए वहाँ महरशी ने फिर धनुष का उलेख किया महराज जनक ने अपने अनुचरों को आग्या दी शिवधनुष को यग्यशाला में लाया जाए शिवधनुष सच्मुच विशाल था लोहे की पेटी में रखा हुआ पेटी में पहिये लगे हुए थे आठ पहिये उसे उठाना लगभव असंभव था पईयों के सहादे खिसका कर उसे एक से दूसरी जगह ले जाया जाता था अनुचर मुश्किल से उसे खीचते हुए यग्यशाला में ले आए धनुष देखते ही विधेराज एक पल के लिए उधास हो गए उन्होंने कहा मुनिवर मैंने प्रतिग्या की है अपनी पुत्री सीता के विवा के संबंध में जो यह धनुष उठा कर उस पर प्रतेंचा चला देगा उसी की साथ सीता का विवा होगा आनेक राजकुमारों ने प्रयास किया और लज्जित हुए उठाना तो दूर वे इसे हिला तक नहीं सके प्रतेंचा क्या चलाते विदेह राज का संकेत समझ कर महर्शी विश्वामित्र ने राम से कहा उठो वत्स यह धनुष देखो प्रिष्ट बारह इस प्रिष्ट में एक चित्र दिया गया है जिसमें राम है और खिर्की के दूसरी और सीता उन्हें देख रही है प्रिष्ट तेरा राम ने सिर्जुका कर गुरु की आग्या स्विकार की आगे बढ़े पेटी का ढखकन खोल दिया राम ने पहले धनुष देखा फिर महर्शी को गुरु का संकेत मिलने पर राम ने यह विशाल धनुष सहज ही उठा लिया यह ग्येशाला में उपस्थित सभी लोग हत प्रव थे इसकी प्रतेंचा चलहा दो मुनिवर राम ने पूछा अवश्य यदि ऐसा कर सकते हो विदेहराज चकित थे राम ने आसाने से धनुष जुकाया उपर से दवा कर प्रतेंचा खीची दवाव से धनुष बीच से तूट गया उसके दो टुकडे हो गए बच्चों के खिलोने की तरह यह ग्येशाला में सन्नाटा चा गया सब चुप थे एक दूसरे की ओर देख रहे थे सभा की चुपपी महराज जनक ने तोड़ी उनकी खुशी का ठिकाना न था उन्हें सीता के लिए यो ग्यवर मिल गया था उनकी प्रतिग्या पूरी होई जनक राज ने कहा मुनिवर आपकी अनुमति हो तो मैं महराज दशरत के पास संदेश भीजू बारात लेकर आने का निमंत्रन यह सुप संदेश उन्हें शीगर भीजना चाहिए महर्शी की अनुमति से दूद अयोध्या भीजी गए सबसे तेज चलने वाले रथों से इस बीच जनकपुर में धूमज गई बारात के स्वागत की तैयारियां होने लगी नगर की प्रसन्दता चरम पर थी महराज जनक का संदेश मिलते ही अयोध्या में खुशी छा गई आनन फानन में बारात तैयार हुई हाथी घोडे रथ सेना बारात को मिथिला पहुचने में पांच दिन लग गए जनकपुरी जगमगा रही थी हर मार्ग पर तोरण द्वार हर जगा फूलों की चादर एक एक कोना सुवासित हर घर के प्रवेश द्वार पर वंदनवार एक एक घर से मंगल गीत मुख्य मार्ग पर दर्शकों की आपार भीड खिड़कियों और छज्जों से जहांकती महिलाए एक नजर राम को देख ले राम सीता की जोड़ी दिख जाए विवास से ठीक पहले विदेह राज ने महराज दशरत से कहा राजन राम ने मेरी प्रतिग्या पूरी कर बड़ी बेटी सीता को अपना लिया मेरी इच्छा है कि छोटी पुत्री उर्मिला का विवाह लक्षमन सी हो जाए मेरी छोटे भाई कुछ दुहज की भी दो पुत्रियां है मान्वी और शुरुत कीर्ती कृपया उन्हें भारत और शत्रुगुन के लिए सुईकार करें राजा दशरत ने ये प्रस्ताव तत्काल मान लिया विवाह के बाद बारात कुछ दीन जनकपुरी में रुकी बाराती बहुँओ को लेकर आयोध्या लोटे तो रानियों ने पुत्र वधुओं की आरती उतारे स्त्रियों ने फोल बरसाए शंक ध्वनी से गलियां खुझ उठी ये आनुन्दुत सव लगातार कई दिनों तक चलता रहा इसी के साथ कक्षाच्छी की हिंदी की पाठे पुस्तक बाल राम का थाका ये पाठ जंगल और जनकपुर समाप्तुवा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.D. ने दिल्ली भारत